योग गुरू रामदेव ने कहा कि समाजिक राजनितिक और सांस्कृतिक मुद्दों की सही समझ हासिल करने के लिए बॉलीवुड अभिनेतरी दिपिका पाधु कोन को उन जैसा कोई सलहकार रख लेना चाहिए रामदेव का यह बयान ऐसे वक्त में आया है जब दिल्ली स्थित जौहलान नहरु विश्व विध्याले परिसर में हाल में हुए हमले के बाद वहां जाने को लेकर 34 वर्षिया अभिनेतरी को दक्षिन पंथी संगठनों और भाश्पा निताओं की आलोचना का सामना करना यह समझ हासिल करने के बाद ही उन्हें बड़े निर्ने लेने चाहिए उन्होंने कहा मुझे लगता है कि दिपिका पादुकोन को स्वामी रामदेव जैसा कोई सिलहाकार रख लेना चाहिए जो उन्हें ऐसे मुद्दों पर सही बात बता सके संशोधित नागरिता कानून का जोरदार समर्थन करते हुए रामदेव ने कहा कि जिन लोगों को CAA का फुल फोम तक नहीं पता है वे आज जिस विश्य में प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के लिए अपशब्दों का इस्तिमाल कर रहे हैं प्रधान मंतरी और ग्रहे मंतरी खुद कह चुके हैं कि यह कानून किसी व्यक्ति की नागरिता चीनने के लिए नहीं है बलकि नागरिता देने के लिए बनाया गया है फिर भी लोग आग लगाए जा रही है रूची सोया गुरुप के पतांजली दुआरा पांच हजार क्रोड में अधि ग्रहन किये जाने के बाद इंदोर आये बाबा रामदेव ने विनायक दामोदर सवारकर के बारे में कहा कि वे सवतंतरता सेनानी थे किसी की एक दो भूलों के चलते चरितर पर लांचन नहीं लगाना चाहिए भूल कौन नहीं करता है क्या नहरू गांधी ने भूल नहीं की यह ओची राजनीती नहीं होनी चाहिए मौई सीम कमलनाथ को दूरदर्शी बताते हुए रामदेव बोले कि जितना प्रेम मितरता शिवराज सिंग चोहान से है उतनी कमलनाथ से भी है उनकी वह दूसरे कुछ राजनेताओं की सोच में जमीन आसमान का अंतर है दिपेका पादकोन के बारे में उन्होंने कहा कि वह अच्छी कलाकार है लेकिन राजनीतिक, समाजिक, सांस्कृतिक समझ के लिए और पढ़ना पड़ेगा ऐसे ही लेटेस्ट रबरेपाने के लिए बैल आइकन को फ्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवारी